नमस्कार दोस्तों, मैं गौतम सिंह Gokul Classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज आपके लिए लेकर आया हूं क्लास नाइन्थ के लिए सब्जेक्टिव क्वेश्चन, जो कि आपका 26 तारीख को एग्जाम होने वाला है, उसी पे आधारित है। देखिए क्वेश्चन क्या है आपका, 0.47 पे आपका बार है, तो इस टाइप के सवाल हम कैसे बनाते हैं इसके बारे में हम बताते हैं आपको। देखिए लिखेंगे, माना कि x equal to zero point four seven पे बार का मतलब है कि सेवन आपका बार बार रहेगा। देखिए पहला नियम यही हो गया कि जो बार रहेगा जिस पर उसको हम बार बार लिख देंगे x इक्वल टू मानकर। अब आपको क्या करना है, दूसरा नियम है कि आप इसमें टेन से मल्टीप्लाई कीजिए दोनों तरफ। टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिए क्या होगा, जीरो और यहाँ फोर आपका एक पॉइंट जो है आगे बढ़ जाएगा, तो यहाँ four point seven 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 आपका हो जाएगा डॉट डॉट। फिर आप क्या करेंगे, टेन से फिर मल्टीप्लाई कीजिए तो ये आपका हंड्रेड एक्स हो जाएगा और फिर आपका एक पॉइंट आगे बढ़ जाएगा यहाँ पे, तो सेवन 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 इस तरह से हो जाएगा डॉट डॉट। इसको आप समीकरण एक मानिए और इसको दो मानिए। क्यों हम इसको एक मान रहे हैं इसको दो? देखिए पॉइंट के बाद जब आपका सेवन सेवन इसमें है और पॉइंट के बाद सेवन सेवन, मतलब जिसमें भी हम देखेंगे बराबर हो गया। जब देखेंगे कि दो समीकरण हमारा बराबर हो गया तब हम क्या करेंगे, अब हम आगे दस से मल्टीप्लाई नहीं करेंगे। आप हमेशा याद रखें कि दस से मल्टीप्लाई करते जाना है। कब तक करना है, जब तक कि दो समीकरण हमारा पॉइंट के बाद बराबर नहीं हो जाए। अब देखिए इसमें बराबर है, अब हमको क्या करना है कि समीकरण दो माइनस एक करने पर, दो में से एक को घटाने पर, तो यहाँ लिखेंगे हम सौ एक्स बराबर सैंतालीस पॉइंट सात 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 डॉट डॉट। उसके बाद यहाँ आप लिखेंगे दस एक्स बराबर जीरो फोर पॉइंट सात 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 डॉट डॉट। अब आपको क्या करना है, घटाना है, तो यहाँ घटाएंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, नब्बे एक्स हो जाएगा। ये सात सात है पॉइंट के बाद सब जीरो जीरो हो जाएगा आपका ये, ठीक है। और यहाँ सैंतालीस में से आपका चार गया तो बचा क्या, तैंतालीस। अब एक्स इक्वल टू आपका क्या हो जाएगा, फोर्टी थ्री बटा नाइन्टी आपका हो गया। इस तरह से हमारा एक्स का मान आ गया, ये हमारा आंसर हो गया। तो आप देख रहे हैं पी बटा क्यू के रूप में किस तरह से लिखा जा रहा है, ये आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, आप देखिए दूसरा नंबर आपको बताते हैं। दूसरा भी आपको ऐसे ही बनाना है, सेम प्रोसेस है। देखिए दूसरा आप देखिए कैसे बनाना है, आपको बताते हैं। दो नंबर जो है आपका, इसमें इसी तरह मानेंगे x इक्वल टू दो नंबर बना रहे हैं तो आपका क्या है जीरो पॉइंट छः पर बारह, तो छः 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 लिखेंगे, दस से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक अंक आगे बढ़ेगा, छः छः छः। यहाँ देखिए पॉइंट के बाद दोनों बराबर हो गया, तो हमको आगे और दस से गुणा करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ ये समीकरण एक हो गया और ये दो हो गया। लिखेंगे यहाँ पे हम समीकरण दो माइनस एक करने पर एक सवाल फिक्स है इसमें आपका आएगा। अब देखिए यहाँ पे हम लिखेंगे दो माइनस एक करने पर तो लिखेंगे दस एक्स बराबर जीरो छः पॉइंट छः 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 डॉट डॉट और एक्स यहाँ लिखेंगे फिर हम जीरो पॉइंट छः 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 डॉट डॉट, आपको घटाना है, दस में से एक्स गया तो यहाँ पे आपका क्या बचेगा, नाइन एक्स, यहाँ आपका छः बचेगा, बाकी ये जीरो हो जाएगा आपका, क्योंकि जीरो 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 नहीं लिखेंगे तो छः बटा नौ कटा देंगे इसको, तीन से कटाइए डायरेक्ट, तो ये हो गया हमारा एक्स इक्वल टू दो बटा तीन, ये आपका आंसर आ गया। उम्मीद करते हैं दोस्तों आप लोगों को जो है समझ में आ रहा होगा। अब देखिए इसी सवाल को अब हम आपको ट्रिक के साथ समझाते हैं कि अगर ऑब्जेक्टिव में पूछ देता है तो कैसे बनाएंगे। देखिए आइडिया इसका, यहाँ पर हम देख रहे हैं, देखिए पहले सबसे पहले ये देखिए कि पॉइंट के बाद जो बार है, यहाँ देखिए पॉइंट के बाद दोनों पर बार है, यदि सब पर बार है तो सिंपल, देखिए दूसरा नंबर कैसे बन जाएगा छः बटा नौ, क्योंकि पॉइंट के बाद एक ही अंक है तो एक नौ आपको उतार देना है, इसको कटाइएगा दो बटा तीन आंसर आ गया आपका दो बटा तीन। दो चार नंबर सवाल देखिए ऐसे ही है, जीरो पॉइंट फोर सेवन है और दोनों पे बार है, तो ये हो जाएगा आपका फोर्टी सेवन बटा निन्यानवे, ये आपका आंसर हो गया। डायरेक्ट आप लिख सकते हैं इस तरह से, अगर पूरा पर बार है तो ये आपका आंसर हो गया इस तरह से। अब देखिए जिस पर नहीं हो उसको कैसे आप बना सकते हैं, जिस पर नहीं है, यहाँ देखिए आपका क्या है जीरो पॉइंट फोर सेवन, यहाँ क्या है आपका बार है, इस पर है। तो एक आइडिया समझिए, सबसे पहले जितना भी यहाँ आपको अंक दिया रहेगा उसको लिख देना है, लिख दिए हम यहाँ पे। अब आपको क्या करना है, इतना लिखने के बाद हमको ये चीज़ देखना है, उसके बाद माइनस कीजिए कि पॉइंट के बाद और बार से पहले क्या संख्या है, चार है तो उसको लिख देना है आपको। पॉइंट के बाद और बार से पहले चार है तो चार लिख दिए। अब उसके बाद नीचे लिखना है आपको दस, दस के बाद देखना है पॉइंट के बाद कितना अंक है, दो, तो दो लिख दिए यहाँ पे। पावर इसका लिखना है, पावर करके अब माइनस फिर दस। पॉइंट के बाद और बार से पहले क्या है आपका एक अंक है, तो यहाँ एक अंक डालना है। तो यहाँ सैंतालीस में से चार गया तो तैंतालीस, और सौ दस का स्क्वायर आपका हो जाएगा सौ, ठीक है। यहाँ दस के पावर एक है तो ये होगा दस, यानी कि तैंतालीस, और यहाँ से हम घटा देंगे तो क्या आएगा नब्बे आ गया। इस तरह से तैंतालीस बटा नब्बे, इस तरह से आपका ये आंसर हो गया। इस तरीके से भी आप बना सकते हैं। उम्मीद करते हैं आप लोगों को समझ में आ रहा है। तो ये पहला क्वेश्चन ही आपको बत-, बताए हैं, आप इससे समझ सकते हैं कि मतलब किस टाइप के सवाल आने वाला है। तो ये पहला है और ट्रिक से आपको समझा है। नेक्स्ट वीडियो में आपको देखिए हम बताते हैं और सब क्वेश्चन नाइन्थ क्लास का।